हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है इस टॉपर्स बैच में। उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो जैसे कि आप लोगों को पता है, आज हम लोग सामाजिक विज्ञान की तीसरी नंबर क्लास कर रहे हैं। तो इससे पहले हम लोगों ने दो क्लासेज यूट्यूब पर पढ़ लिए हैं। यदि आप लोगों ने अभी तक उसे नहीं देखा है तो जाकर देख लीजिए। तो आइए हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज हम लोगों को पढ़ना कहाँ से है। तो आज हम लोग बहुविकल्पी प्रश्न पढ़ेंगे। आज हम लोग क्या पढ़ेंगे? बहुविकल्पी प्रश्न पढ़ेंगे। और इसमें ध्यान देते हैं, पहला प्रश्न क्या है। पहला चैप्टर यहाँ से ये भी कंप्लीट हो जाएगा आज। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने जर्मनी के एकीकरण की आधारशिला रखी? किसने जर्मनी के एकीकरण की आधारशिला रखी? तो कौन रखा था? नेपोलियन बोनापार्ट। ऑप्शन का नंबर हमारा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। दूसरा नंबर क्वेश्चन, दूसरा नंबर क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किसे फ्रांस की क्रांति का अग्रदूत कहते हैं? किसे फ्रांस की क्रांति का अग्रदूत कहते हैं? तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? यहाँ पर हो जाएगा रूसो। उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। यहाँ पर क्या हो जाएगा? रूसो सही आंसर हो गया। इसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है? तीसरा नंबर क्वेश्चन है, तीसरा नंबर क्वेश्चन है, सामाजिक उपबंध सोशल कॉन्ट्रैक्ट नामक पुस्तक का लेखक कौन है? मतलब ये किताब का नाम है, इसके लेखक कौन है? इसके लेखक हैं रूसो। ये भी क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन ध्यान देंगे। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन हम लोगों का है विश्वकोश। चौथा नंबर क्वेश्चन है, विश्वकोश इंसाइक्लोपीडिया नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? मतलब इससे किसने लिखा था? विश्वकोश को किसने लिखा था? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? यहाँ पर हो जाएगा दिदरो ने लिखा था। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला ध्यान दीजिए, अगला है पांचवा नंबर क्या है? पांचवा नंबर ध्यान देते हैं हम लोग। पांचवा नंबर क्या है? पांचवा नंबर सत्रह सौ नवासी ईस्वी में फ्रांस की क्रांति के समय किसका शासन था? फ्रांस के क्रांति के समय किसका शासन था? तो आप लोग क्या बताएंगे? लुई सोलहवां का शासन था। अगला क्वेश्चन है सिक्स नंबर क्वेश्चन, क्रांति के दौरान जन कल्याण के लिए सबसे अधिक काम किस समय हुआ था? जन कल्याण के लिए, मानव कल्याण के लिए सबसे ज़्यादा काम किस समय हुआ था? तो आप लोग उसका आंसर क्या बताएंगे? आतंक राज्य। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं सातवां नंबर क्वेश्चन क्या है। सातवां नंबर क्वेश्चन है, सातवां नंबर क्वेश्चन है, फ्रांस की क्रांति में मुख्य भूमिका किस वर्ग की थी? फ्रांस की क्रांति में मुख्य भूमिका किस वर्ग की थी? तो क्या बताएंगे? मध्यम वर्ग की थी। अगला क्वेश्चन है, बैंक ऑफ फ्रांस की स्थापना किसने की थी? बैंक ऑफ फ्रांस की स्थापना किसने की थी? तो क्या बताएंगे? नेपोलियन बोनापार्ट ने की थी, नेपोलियन बोनापार्ट ने। नौवां नंबर क्वेश्चन है, मानव और नागरिक अधिकारों की घोषणा किस सभा ने की थी? मतलब इससे इन अधिकारों के अनाउंसमेंट कौन किया था? तो आप लोग क्या बताएंगे? संविधान सभा ने की थी। आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। दस नंबर क्वेश्चन क्या है? आप लोग साथ ही साथ में लिखते रहिए, क्वेश्चन लिखिए और डायरेक्ट आंसर लिखिए, ऑप्शन मत लिखिएगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन लिखिए, ऑस्ट्रिया के साथ प्रसा का युद्ध कब हुआ था? ये लिखने के बाद डायरेक्ट आप लोग आंसर लिख लीजिए। डायरेक्ट क्या लिख लेंगे? आंसर लिख लेंगे अठारह सौ छाछठ ईस्वी में। अगला है ग्यारह नंबर क्वेश्चन, प्रसा का ऑस्ट्रिया के साथ संधि के द्वारा युद्ध विराम हुआ, मतलब किस संधि के द्वारा युद्ध विराम हुआ? संधि मतलब क्या होता है? मिल जाना। जैसे दो लोग विरोध कर रहे हैं या दो लोग मतलब युद्ध कर रहे हैं, उसके बाद दोनों लोग संधि करके मिल जाएं, तो वो कौन सी संधि थी? वो संधि थी वियना की संधि थी। आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन क्या है, फ्रांस और प्रसा का युद्ध कब हुआ? फ्रांस और प्रसा का युद्ध कब हुआ? क्या बताएंगे? फ्रांस और प्रसा का युद्ध कब हुआ था? तो हुआ था 1870 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, फ्रांस की क्रांति कब हुई? फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? तो क्या बताएंगे? सत्रह सौ नवासी ईस्वी में फ्रांस की क्रांति हुई थी। आगे बढ़ते हैं, यदि आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि टॉपर्स बैच में आप लोग ज्वाइन हो जाएं और इसकी सभी क्लासेज टाइम टू टाइम करते रहें। हिंदी हो गई, इंग्लिश हो गई या सोशल हो गया। अगला क्वेश्चन है, प्रथम स्टेट कौन होते थे? प्रथम स्टेट कौन होते थे? फर्स्ट स्टेट कौन होते थे? तो मतलब जिससे सबसे ज़्यादा दर्जा दिया जाता था, मतलब बहुत अच्छा माना जाता था, तो वो सब कौन होते थे? पादरी लोग होते, जो पुजारी जिसे कहते हैं। अगला क्वेश्चन है सिक्स नंबर, मॉन्टेस्क्यू ने किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया? मॉन्टेस्क्यू ने किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो क्या आंसर देंगे उसका? अधिकार विभाजन का। अगला क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए, राष्ट्रवाद का प्रारंभ किस देश से हुआ वह है? मतलब कौन से देश से राष्ट्रवाद का प्रारंभ हुआ था? और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये क्वेश्चन पूछा गया है हर एग्जाम में। तो क्या बताएंगे आप लोग? फ्रांस, ऑप्शन नंबर ग।
अगला क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए, सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या है? सत्रह नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर, इटली का एकीकरण, इटली का एकीकरण किसके नेतृत्व में किया गया? इटली का एकीकरण किसके नेतृत्व में किया गया? ज्यूसेपे गैरीबाल्डी के नेतृत्व में। अगला क्वेश्चन है अट्ठारह नंबर, पुनर्जागरण युग का अभ्युदय किस देश में हुआ था? पुनर्जागरण युग का अभ्युदय किस देश में हुआ? मतलब पुनर्जागरण, लोगों को जागरूक करने की स्थिति, तो किस देश में हुआ था? इटली में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, यंग इटली सोसाइटी का संस्थापक कौन था? यंग इटली सोसाइटी का संस्थापक कौन था? तो क्या बताएंगे? मैत्सिनी या मैजिनी, सॉरी मैजिनी था। कौन था इसका? मैजिनी आंसर हो जाएगा। और ये क्वेश्चन तो अभी हम लोग रिपीट हो चुका है, कौन सा? फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? सत्रह सौ नवासी ईस्वी में। आगे बढ़ते हैं और ध्यान देते हैं आगे क्वेश्चन क्या है। आगे हम लोगों को क्वेश्चन है यहाँ पर, ध्यान दीजिए, अठारह सौ अड़तालीस, अठारह सौ अड़तालीस की फ्रांसीसी राज्य क्रांति के फलस्वरूप क्या हुआ था? तो इसके फलस्वरूप क्या हुआ था? गणतंत्र की स्थापना हुई थी, मतलब सभी को समान न्याय मिलने लगा था। अगला क्वेश्चन है, फ्रांस में गणतंत्र की घोषणा किस वर्ष हुई थी? तो कब हुई थी? अठारह सौ अड़तालीस। वही क्वेश्चन यहाँ पर दूसरे तरीके से घुमाकर पूछ लिया, इसको क्वेश्चन बना दिया और इसको क्या बना दिया? आंसर बना दिया। आगे बढ़ते हैं और ध्यान देते हैं आगे क्या है। अगला क्वेश्चन है हम लोगों का, अगला क्वेश्चन हम लोगों का क्या है, ध्यान दीजिए। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन क्या है, नेपोलियन का संबंध किस देश से था? नेपोलियन का संबंध किस देश से था? तो आप लोग क्या आंसर देंगे? फ्रांस से था। अगला क्वेश्चन है, जर्मनी के एकीकरण में मुख्य भूमिका किसकी थी? जर्मनी के एकीकरण मतलब जर्मनी को एकीकरण करने के लिए उसमें मुख्य दायित्व किसका था? तो क्या बताएंगे? ऑटो वॉन बिस्मार्क का था। अगला क्वेश्चन है, नेपोलियन की पराजय कब हुई थी? मतलब उसकी हार कब हुई थी? कौन सी ईस्वी में हुई थी? सन अठारह सौ पंद्रह में। अगला क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए, अगला क्वेश्चन बत्तीस क्वेश्चन है इसमें टोटल। ऑटो वॉन बिस्मार्क का संबंध किस देश से था? ऑटो वॉन बिस्मार्क का संबंध किस देश से था? तो आप लोग क्या बताएंगे? इसका संबंध किस देश से था? जर्मनी से था ऑटो वॉन बिस्मार्क का संबंध। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किससे अठारह सौ इकहत्तर में जर्मनी का प्रथम सम्राट घोषित किया गया? मतलब किसे सम्राट बनाया गया? तो आप लोग क्या बताएंगे?
विलियम प्रथम को बनाया गया था। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, सत्रह सौ नवासी में फ्रांस किस प्रकार का राज्य था? तो क्या बताएंगे? असीमित राज्य तंत्र था। असीमित राज्य मतलब इसकी कोई सीमा निर्धारित नहीं थी, कहाँ तक है। तो उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे आप लोग। अगला ध्यान दीजिए, अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा देश, निम्नलिखित में से कौन सा देश शक्तियों में सम्मिलित था, शक्तियों में जुड़ा हुआ था? कौन था? जर्मनी था। आगे ध्यान दीजिए, अगला क्वेश्चन है तीस नंबर। तीस नंबर क्वेश्चन क्या है, ध्यान दीजिए, यह किसका कथन है, जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर बार पेपर में पूछा जाता है। तो यहाँ पर कौन हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा मैटरनिक का यह कथन था कि जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप वालों को सर्दी जुकाम हो जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला ध्यान दीजिए, अगला क्या है, ज्यूसेपे मेस्सिनी द्वारा स्थापित गुप्त संगठन था। मतलब इसने एक संगठन का एक संगठन बनाया था, उस संगठन का क्या नाम था? यंग इटली नाम था। उसका नाम क्या था? उसका नाम था यंग इटली। आगे ध्यान दीजिए, आगे क्या है, और ये हम लोग का यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन भी होने वाला है। लास्ट क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, जर्मन संस्कृति में बॉक्स जिस्ट का आशय था। तो आप लोग क्या बताएंगे, इसका आशय क्या था? आम जनता से था। इसका आशय क्या था? आम जनता से था। तो उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। यहाँ पर ध्यान दीजिए, ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा। इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो ये हम लोग की वीडियो कंप्लीट हो गई। यहाँ से हम लोगों का सोशल स्टडी में पहला चैप्टर पूरी तरीके से कंप्लीट हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में दूसरा चैप्टर देखेंगे, भारत में राष्ट्रवाद का उदय, ये देखेंगे। उसके बाद हम लोग इससे पहले कल हम लोग हिंदी की क्लास करेंगे। तो धन्यवाद।